आप देख रहे हैं सबरंग कलर्स ऑफ लाइफ।
कोरोना की महामारी पर लगाम लगाने के लिए झारखंड में मिनी लॉकडाउन के तहत स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह का पहला दिन काफ़ी प्रभावित रहा। जिला प्रशासन की तरफ से जहां कोरोना के गाइडलाइन का पालन कराने के लिए सख्ती भी बरती गई और आवश्यक सेवाओं और सुविधाओं को बेहतर कराने की दिशा में ठोस पहल की गई। सुबह से ही राज्य के सभी इलाकों में लॉकडाउन का असर दिखाई पड़ा। एक तरफ जहां कई दुकानें बंद रही, वहीं परिवहन व्यवस्था आंशिक रूप से ही रहा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शाम में जनता के नाम संदेश देते हुए सभी से सहयोग की अपील की।
झारखंड वासियों जोहार। 22 अप्रैल से 29 अप्रैल तक हमने राजवासियों की सुरक्षा के लिए स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह मनाने का निर्णय लिया है। इसका पालन आप सब लोगों को करना है। आप लोगों के दृढ़ संकल्प, आप लोगों के संवेदनशीलता के तहत ही ये स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह सफलतापूर्वक पूरा किया जा सकता है। हमारा उद्देश्य है हमारे राजवासी सुरक्षित रहें, झारखंड सुरक्षित रहे। हो सकता है कि इस निर्णय से कुछ चीज़ें या कुछ लोगों को दिक्कतें हों, लेकिन मैं इसके लिए क्षमा चाहता हूं। आज इस संक्रमण में निर्णय लेना अति आवश्यक था, क्योंकि कोरोना के इस चेन को तोड़ना था। और मैं समझता हूं, मेरा मानना है कि झारखंड प्रदेश के लोग अपने आप में इतनी क्षमता रखते हैं कि हर असंभव को, कार्य को संभव कर सकते हैं। आप इस स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह में बढ़ चढ़ करके हिस्सा लें और मुझे इससे पूरा उम्मीद है कि झारखंड में जो कोरोना का संक्रमण है उसकी गति में कमी आएगी। आप घरों से बेवजह ना निकले। आज हर संभव हमें मुंह ढक करके रखना है, बेवजह समूह में नहीं रहना है। घर में के अंदर में भी हमें अपने लोगों को सुरक्षित रखने के लिए, खुद को सुरक्षित रखने के लिए घरों में भी एक दायरा बनाते हुए अपने जीवन को कुछ दिनों तक काटना पड़ेगा, तभी हम इस संक्रमण को रोकने में कामयाब होंगे।
इसलिए इस सुरक्षा सप्ताह में आपका भरपूर सहयोग की हमें उम्मीद है। बहुत बहुत धन्यवाद, सबको जोहार।
बहरहाल राज्य में स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह के तहत लॉकडाउन तो कर दिया गया, लेकिन अभी कई चुनौतियों से राज्य को निपटना होगा। इसमें सबसे ज़्यादा जरूरी है बेहतर स्वास्थ्य व्यवस्था का कारगर तरीके से लागू कराना। अब सरकार और विभाग जनता के साथ किस तरीके से तालमेल कर आगे बढ़ पाती है, ये तो वक्त ही बताएगा। ब्यूरो रिपोर्ट, Sabrang Samachar, रांची।